नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग Half Subtractor को NOR GATES के हेल्प से रियलाइज करेंगे। देखिए एग्जाम्स में जब क्वेश्चंस आता है तो वो कुछ इस तरीके से देता है कि रियलाइज या implement half half subtractor using minimum number of NOR gates. तो हम लोग क्या करेंगे, Half Subtractor को minimum number of NOR gate के हेल्प से रियलाइज करेंगे। तो minimum number of NOR gates कितना, लगभग पाँच NOR GATES का हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे, ठीक है ना। चलिए देखिए इधर, अब सबसे पहले दो चीज यहाँ पर आप ध्यान रखिए कि हमें पता है कि Half Subtractor के पास दो आउटपुट्स हुआ करती थी। एक होता था डिफरेंस आउटपुट जिसको हम लोग ए एक्स और बी से रिप्रेजेंट करते हैं, और ये इक्वल होता है किससे, A complement B plus A B complement से, ये ध्यान रखिएगा। और दूसरा आउटपुट क्या हुआ हुआ करता था हमारे पास, बोरो आउट, जिसको बोरो आउटपुट भी कहते हैं, ये होता है ए कॉम्प्लीमेंट बी, ठीक है। अब इन्हीं दोनों को तो हमें यहाँ, यहाँ पर ये इंप्लीमेंट करना है, तो चलिए इसका इंप्लीमेंटेशन स्टार्ट करते हैं। इसको इंप्लीमेंट करने के लिए ऐसा करते हैं, हम लोग जो है यहाँ पर फाइव पहले NOR GATES को ड्रॉ कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। मान लीजिए कि यहाँ पर, यहाँ पर एक NOR गेट है, ठीक है, यहाँ पर चलिए एक NOR गेट यहाँ पर ले लेते हैं, एक NOR गेट आप इधर ले लीजिए यहाँ पर, ठीक है, एक NOR गेट आप यहाँ पर ले लीजिए इसके जस्ट पैरेलल में कुछ इस तरीके से, फिर एक NOR गेट यहाँ पर, ओके, और फिर बिल्कुल इसी के सामने एक और NOR गेट आप यहाँ पर ले लीजिए। अब इन्हीं पांचों के हेल्प से हम लोग Half Subtractor को बहुत आसानी से रियलाइज कर सकते हैं। तो चलिए रियलाइजेशन स्टार्ट करते हैं। ऐसा कीजिए यहाँ पर इनपुट ए ले लीजिए, ठीक है। अब ये इनपुट को क्या करना है, इस NOR गेट के साथ दे देना है, ठीक है। और यहाँ पर, यहाँ पर इनपुट बी ले लीजिए, इस इन, इसको क्या करना है, इस NOR गेट के साथ कनेक्शन देना है, ठीक है, समझ में आ रहा है यहाँ तक। और यहाँ से एक कनेक्शन ए के साथ, मतलब ए से एक कनेक्शन लेकर के सबसे पहले वाले NOR गेट को दे दीजिए कुछ इस तरीके से। उसी तरीके से बी से कनेक्शन लेकर के सबसे पहले वाले NOR गेट को कुछ इस तरीके से दे देते हैं। तो यहाँ का इनपुट हो गया ए, यहाँ का इनपुट हो गया बी, तो आउटपुट क्या मिलेगा हम लोग को, ए प्लस बी का कॉम्प्लीमेंट मिलेगा। NOR गेट है ना, और के साथ नॉट लगा हुआ है, ठीक है। अब देखिए ए प्लस बी का होल कॉम्प्लीमेंट मिल रहा है। अब क्या करते हैं, यहाँ पर जो भी आउटपुट आया है उसको, उसका एक कनेक्शन इसके साथ दे देते हैं और एक कनेक्शन इसके साथ दे देते हैं, ठीक है, इसके साथ। समझ में आ रहा है बिल्कुल। यहाँ पर देखिए यहाँ का इनपुट क्या हो गया ए, और यहाँ का इनपुट क्या हो गया ए प्लस बी का कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ का इनपुट क्या हो गया बी, और यहाँ का इनपुट क्या हो गया ए प्लस बी का कॉम्प्लीमेंट। तो ऑब्वियस सी बात है इधर आउटपुट क्या मिलेगा, A plus A plus B का कॉम्प्लीमेंट पर होल कॉम्प्लीमेंट मिलेगा, क्योंकि NOR गेट है ना, A plus A plus B का होल कॉम्प्लीमेंट तो है ही है हम लोग हमारे पास, बट इसका भी होल कॉम्प्लीमेंट मिलेगा यहाँ पर। बिल्कुल उसी तरीके से इसमें भी होगा, यहाँ जो हमें आउटपुट मिलेगा यहाँ पर, वो आउटपुट क्या होगा, वो आउटपुट होगा ए प्लस बी का कॉम्प्लीमेंट प्लस बी पर होल कॉम्प्लीमेंट, कुछ इस तरीके से। ओके, अब जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो हम लोग को यहाँ पर ये इक्वल मिलता है ए कॉम्प्लीमेंट बी से। उसी तरीके से जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो ये हम लोग को इक्वल मिलेगा ए बी कॉम्प्लीमेंट से। ठीक है, तो चलिए इसको एक बार सॉल्व कर लेते हैं ताकि आपके मन में कोई डाउट ना रहे। ओके, देखिए यहाँ पर क्या गिवन है, A plus A plus B का कॉम्प्लीमेंट पर होल कॉम्प्लीमेंट है। ठीक है, अब पहले ये ब्रैकेट वाले को क्या करते हैं, डी मॉर्गन्स थ्योरम से पहले ब्रेक कर देते हैं। अगर आपको नहीं पता है डी मॉर्गन्स थ्योरम क्या होता है तो आप देख सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। ठीक है, A plus A plus B का, सॉरी यहाँ पर अप्लाई करना था डी मॉर्गन्स लॉ, चलिए आगे अप्लाई कर देते हैं। A plus A complement dot B complement, product में आ जाएगा, डी मॉर्गन्स लॉ अप्लाई करेंगे तो, ठीक है, इस पर होल कॉम्प्लीमेंट है। अब देखिए हमारे पास एक लॉ होता है जिसको हम लोग कहते हैं एब्जॉर्प्शन लॉ। वो हमें कहता है कि A plus A B complement अगर रहे तो ये जो है कुछ ऐसे ए प्लस बी से इक्वल हो जाता है। ठीक है, सॉरी यहाँ पर ये बी पर कॉम्प्लीमेंट नहीं होगा, इस पर कॉम्प्लीमेंट होगा, ठीक है, ए पर। ठीक है, A plus A complement B अगर कहीं रहे तो ये इक्वल होता है किससे, ए प्लस बी से। उसी तरीके से आप इसको इमेजिन कीजिए, यहाँ पर क्या गिवन है, A plus A complement dot B complement है, तो ये किससे इक्वल होगा, ए प्लस बी कॉम्प्लीमेंट से। ओके, इस पर जो है हम लोग इसी एब्जॉर्प्शन लॉ को अप्लाई किए तो हम लोग को क्या मिल रहा है, ए प्लस बी कॉम्प्लीमेंट पर होल कॉम्प्लीमेंट मिल रहा है। ठीक है, अब क्या करते हैं, यहां पर क्या कीजिए, डी मॉर्गन्स लॉ अप्लाई कर दीजिए। आपको पता है ना कि अगर कहीं पर भी ए प्लस बी का कॉम्प्लीमेंट है तो हम लोग उसको A complement dot B complement के फॉर्म में लिख सकते हैं डी मॉर्गन्स थ्योरम के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर इसको कुछ ऐसे ही लिख देते हैं, A complement plus sorry dot में आएगा, डॉट बी कॉम्प्लीमेंट पर कॉम्प्लीमेंट, तो हम लोग को क्या मिल जाएगा, A complement dot B. Okay, देखिए यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, इसको सॉल्व किया तो हम लोगों को क्या मिल रहा है, ए कॉम्प्लीमेंट डॉट बी। उसी तरीके से जब आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो आपको यहाँ पर ए बी कॉम्प्लीमेंट मिलेगा। अब आप थोड़ा सा गौर से देखिए, इसको थोड़ा आगे बढ़ा देते हैं। ए कॉम्प्लीमेंट बी क्या था, बोरो आउटपुट है, तो देखिए बोरो आउटपुट तो हम लोग रियलाइज कर चुके हैं, ये क्या है, borrow output, A complement B, ये रियलाइज हो चुका है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, जो हमारा डिफरेंस आउटपुट है उसको रियलाइज करते हैं। अब यहाँ से एक कनेक्शन आप इसको दे दीजिए और यहाँ से यहाँ से एक कनेक्शन ले लेते हैं, यहाँ से, और इसको दे देते हैं। ठीक है, चलिए थोड़ा आगे बढ़ा दें इसको। अब देखिए यहाँ पर क्या है हमारे पास इनपुट ए कॉम्प्लीमेंट बी है और यहाँ पर क्या है ए बी कॉम्प्लीमेंट। तो यहाँ जो आउटपुट आपको मिलेगा यहाँ पर वो आउटपुट क्या होगा, ये आउटपुट होगा ए कॉम्प्लीमेंट बी। आपको ये एरो देने की जरूरत नहीं है, हम लोग बस बता रहे हैं कि यहाँ पर आउटपुट के क्या होगा, ठीक है ना, प्लस ए बी कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, और इस पर होल कॉम्प्लीमेंट। समझ में आ रहा है, ये होगा यहाँ का आउटपुट। अब इसी आउटपुट को क्या करेंगे, दो इनपुट की तरह इस NOR गेट से कनेक्ट कर देंगे। तो इससे क्या होगा कि ये जो यहाँ पर आउटपुट था इसका कॉम्प्लीमेंट परफॉर्म करेगा, ये पूरा जो है नॉट गेट की तरह एक्ट करेगा और यहाँ पर जो हमें आउटपुट मिलेगा वो हो जाएगा A complement B plus A B complement हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर एक कॉम्प्लीमेंट पहले से है, इस पर एक और कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा, तो वो कॉम्प्लीमेंट और ये कॉम्प्लीमेंट कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास ये बचेगा। ये किससे इक्वल है, ए एक्स और बी से, और यही तो है हमारा डिफरेंस आउटपुट। तो कुछ इस तरीके से हम लोग Half Subtractor को minimum number of NOR gates से रियलाइज करते हैं। और आशा आपको ये कैलकुलेशन समझ में आया होगा। और ये चीज़ जो रूल हम लोगों ने यहाँ पर यूज़ किया था A plus A complement B का, दैट इज एब्जॉर्प्शन लॉ, ये भी आपको समझ में आया होगा। और अगर आपको नहीं आया समझ में तो आप नीचे लिंक है playlist का, बुलियन अलजेब्रा का, वहाँ जा करके आप इसको देख सकते हैं और समझ सकते हैं, ठीक है ना। तो चलिए आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे जहां पर हम लोग Half Subtractor को नैंड गेट के हेल्प से, या ऐसा कहिए minimum number of NAND gate के हेल्प से रियलाइज करेंगे।